महाशुरात्री के औसे पर भूद भावन वब महाकाल और माता पारवती के रिसेप्शन का आयोजन चारधा में रखा गया लेकिन कोरोना के कहर को देखते भी रिसेप्शन का स्वरूप छोटा ही रखा गया महाशुराती पर भूत भावन वबा महाकाल और माता पारवती के विभा के बाद शुक्रपार को रिसेप्शन आयोजित किया गया हाला कि कोरोना संक्रमन की खत्रे को वबा महाकाल और माता पारवती के इसे रिसेप्शन पर भी साफ दिखाई दिया यहाँ पर सिमेत भगतों की उपस्तिती में ही चारधा मंदिर में रिस्प्शन का आयोजन क्या गया आयोजन में उत्तर प्रदेश कानपूर के विधायर का दिलिफ से हैं यादो भी शामिल कोई भवान महाकाल और माता पारवती का पूजन गर प्रसादी ग्रहन की आपको बता दे कि महाशिव राते के बाद आने वाले प्रदोष पर रिस्प्शन का आयोजन की आ जाता है बहुत अच्छा लगा और यह मैं अंदर भाई हमको देखते रहते हैं हम इनको डेली कुछ न कुछ यह भेजते हैं बाबा के नाम पर बाबा के भक्त गड़ों के लिए कुछ न कुछ सामाजिक जीवन में यह सेवा करते रहते हैं और मैं कानपूर सुचल के आया हूँ मैं नाम दिलीब सिंग यादो है और मैं बस बाबा के दर्वार में आता रहता हूं जब मौका मिलता बाबा बुला लेते हूं उनकी किरपाया बफ आ जाता हूं जब शिवरात्री के दिन बाबा का विवा होता है और सुबावित्था के विवा में वीगन पेदा हुआ था तो प्रदोश के दिन जो अन्यदान का रस्म हुआ था है उसी अन्यदान का रस्म हम आज के दिन नगर भोज के रूप में करते हैं कारोना काल होने की वज़े से हम बरात का आयोजन नहीं कर पाए, शाषन की सोसल डिस्टेंसिंग का पालन करना तैसलिए आयोजन को छोटा कर पाए, हम तत हजार भोजन के वितरन पेकट वितरन कर रहे हैं और तमाम सरद्धालू भार से आये हैं, उन सब के हम 56 भोग भोजन कर अनन दद्ध जो करोना काल के बाद भी इतनी ताकस से बोलने वाले, सभी हमारे सवरच्षक राजेश अगरवाजी, रबन तिरवेदी, चंद्र सिकर वस्री जी, इन्होंने के देख करो, जो होगा देखी जाएगी, और हम भी बाबा के दिवाने हैं, आम का रस, जो कभी न बना, इंदराणी, और रबडी, और कहा नाम से खोपरापा, गुलाव जाओन, चपपन जने बगवान, और जिसमें 10 संदे के मीठे तो चल रहे हैं, यह बाबा के बहुत करता है, और हमने करोना रिष्टान का पूरा पारन करा, और बाबा के इसी कर पारी के खुब आना से बोजन रहे हैं, ना भीड़ हो रही ना भाड़ हो रही लोग बोजन करके अराम से जा रहे हैं, जा इस तरी महाकार,